तो हे गाइस, यहाँ पर स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हो और एक बाइक का आईडी मैंने अपने फ़ोन के अंदर लॉगिन किया एंड बाइक का आईडी बैन दिखा रहा है, बट मैंने पहले से ही रिक्वेस्ट वगैरह सबमिट कर दिया एंड कुछ टाइम के बाद एक दिन का टाइमर आ चुका है एंड एक दिन के बाद ये आईडी अपने आप अनबैन हो जाएगा एंड बाई ने अपने आईडी के अंदर हेडशॉट ग्लिच फाइल लगाया था। सो हे गाइस, कैसे हो तुम सभी लोग? सो गाइस फाइनली तुम सभी लोगों के लिए भी बहुत बड़ा Good News होने जा रहा है। जी हाँ गाइस, तुम सभी लोगों का आईडी के अंदर भी टाइमर आने वाला है, परमानेंटली अनबैन होने वाला है, क्योंकि हमारा गेम के अंदर Ob41 update आने वाला है। एंड बहुत सारे लोग अभी क्वेश्चन करेंगे क्या इस अपडेट के अंदर मेरा आईडी अनबैन होगा, तो उसका सिंपल आंसर है जी हाँ, हम सभी लोगों का इस बार आईडी अनबैन होने वाला है। गरेना फ्री फायर ने खुद कहा है, बस तुम्हें कुछ रूल एंड रेगुलेशन उसको फॉलो करना पड़ेगा, जो आज की इस वीडियो में मैं तुम लोगों को बताऊंगा। साथ ही साथ मैं ये भी तुम लोगों को बताऊंगा मैंने अभी के टाइम पे किस तरीके से बाई का आईडी अनबैन करवाया, क्योंकि बाई ने भी अपने आईडी के अंदर हेडशॉट फाइल ग्लिच यूज़ किया था। सो आज की ये जो वीडियो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने जा रहा है, वीडियो को पूरा एंड तक देखना, अगर मिस करोगे तो समझ लो तुम्हारा आईडी अनबैन नहीं होगा, बस ऐसे वीडियो देखते ही जाओगे यूट्यूब पर। सो उससे पहले तुम्हें छोटा सा एक रिक्वेस्ट है, वीडियो अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो ज़रूर लाइक करना एंड चैनल पे अगर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो ज़रूर करना subscribe and bell notification all पे रखना ताकि ऑल वीडियोस का नोटिफिकेशन और मिलते रहे। सो गाइस फास्ट फुल मैं तुम सभी लोगों को एक चीज़ में क्लियर कर दूं, आज की इस वीडियो को स्किप कर करके मत देखना, बहुत सारे लोग वीडियोस को स्किप कर देते इसलिए कुछ भी उन लोगों को समझ में नहीं आता है। सो अभी मैं तुम लोगों को बताऊंगा किस तरीके से तुम अपने आईडी के अंदर टाइमर वगैरह लाओगे एंड तुम सभी लोगों के लिए क्या Good News होने जा रहा है। Good News भाई बहुत बड़ा Good News है जो आगे मैं तुम लोगों को जाके बताऊँगा। बट और भी एक चीज़ मुझे पता है, तुम में से बहुत सारे लोग अलग अलग वीडियोज़ देखते हो यूट्यूब पर, बट तुम्हारा आईडी अनबैन नहीं होता है। बट ये जो वीडियो है, वीडियो ऐसा नहीं है, पिछले वीडियो के अंदर मैंने तुम लोगों को कहा था यूआईडी वगैरह कमेंट कर देने के लिए, सो बहुत सारे लोगों ने किया एंड स्टार्टिंग में जिन भाई साहब का आईडी मैंने अनबैन करके दिखाया, इन भाई ने पिछले वीडियो के अंदर अपना यूआईडी ड्रॉप की थी, ठीक है। मैंने सिंपल से रिक्वेस्ट वगैरह सबमिट कर दिया एंड उनका आईडी अनबैन हो गया। उसके बाद जीमेल पर मैंने कॉन्टैक्ट वगैरह किया एंड भाई का नंबर मैंने निकाल लिया। सो आगे जाके मैं तुम लोगों को और चीज़ मैं कहूँगा, बट उससे पहले मैं तुम लोगों को बताना चाहता हूँ अभी के टाइम पर हमारा गेम के अंदर Ob41 का अपडेट आने वाला है। जैसे कि तुम सभी लोगों को पता है इकतीस मई को I think Ob40 update आने वाला है। जिस दिन Ob40 update आएगा उस दिन हमारा जितने भी आईडी अभी के टाइम पे बैन है वो सारा तो आईडी अनबैन नहीं हो सकता है। जो अभी मैं तुम लोगों को रूल एंड रेगुलेशन बताऊंगा और तुम लोग अच्छे तरीके से समझना, क्योंकि गरेना फ्री फायर खुद कहता है अपडेट के अंदर हम आईडी को अनबैन करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको रूल एंड रेगुलेशन को मानना पड़ेगा। सो सिंपल से अभी मैं तुम लोगों को समझाऊंगा कौन कौन सा रूल एंड रेगुलेशन है। एंड जैसे कि तुम सभी लोगों को ये भी बात पता होता है हमारा अकाउंट बैन क्यों होता है। जब हम लोग गेम के अंदर कोई भी इलीगल एक्टिविटी करते हैं या गरेना फ्री फायर को लगता है कि हम लोग गेम के अंदर इलीगल एक्टिविटी कर रहे हैं, तो गरेना फ्री फायर का जो भी कंप्यूटर है ये डिटेक्ट कर लेता है हमारा आईडी को एंड उसके बाद पनिशमेंट के तौर पे बहुत सारे लोगों का आईडी पाँच छः दिनों के लिए बैन होता है, उसके बाद अपने आप टाइमर आ जाता है। एंड बहुत सारे लोगों का अकाउंट ऐसे भी बैन होता है दो तीन मंथ के लिए, लेकिन उनको पता ही नहीं चल पाता है, इसकी वजह से ये लोग unban नहीं कर पाते। एंड बहुत सारे लोग ऐसे भी है कोई भी हैक वगैरह ये लोग इस्तेमाल नहीं करते। सो अगर तुम्हारा भी ऐसे बैन हुआ है तो तुरंत जाके हेल्प सेंटर में प्रोफेशनल रिक्वेस्ट सबमिट करो एंड तुरंत तुम्हारा आईडी वगैरह चेकिंग चलेगा एंड उसके बाद id unban कर दिया जाएगा गरेना फ्री फायर की तरफ से। कोई भी टाइमर वगैरह तभी तुम्हारा आईडी के अंदर नहीं आएगा। एंड अगर तुमने हैक वगैरह लगाया है या तुम चाह रहे हो Ob41 update के अंदर क्या हमारा भी id unban होगा, तो तुम सभी लोगों के लिए जो Good News है ये अभी मैं तुम लोगों को बताऊंगा। एंड किस तरीके से Ob41 update के अंदर अपने आईडी को unban करोगे आज की इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत करना। सो जैसे कि तुम लोगों को मैंने बताया था थर्टीन ऑफ जुलाई हमारा गेम के अंदर Ob41 update आने वाला है। एंड अपडेट आने से पाँच छः दिन पहले हेल्प सेंटर में रजिस्ट्रेशन वगैरह स्टार्ट होता है। जैसे कि बहुत सारे वीडियोस के अंदर मैंने तुम लोगों को बताया, जो मेरा पिछले ओल्ड सब्सक्राइबर है उनको पता है। सो तुम लोग सिंपल से जाके पाँच छः दिन पहले रिक्वेस्ट सबमिट करना, तभी मैं तुम लोगों को प्रॉपर सिखाऊंगा। बट अभी मैं तुम लोगों को इसीलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अभी एक्टिव रहना चाहिए तुम्हें। तुम्हारा id unban करना चाहते हो तो एक्टिव भाई तुम्हें रहना पड़ेगा। Ob41 update हमारा गेम के अंदर कितने दिन और बचे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा तेरह चौदह दिन पंद्रह दिन बचा है। सो ये दिन जो है ये बहुत जल्द चला जाएगा। बट उससे पहले तुम्हें अच्छी तरीके से मेरी बात को समझ लेना पड़ेगा। तुम्हें हेल्प सेंटर में जाकर रिक्वेस्ट सबमिट करना पड़ेगा, मैच मेकिंग प्रॉब्लम वगैरह सो सब कुछ मैं एक वीडियो के अंदर मैं तुम लोगों को बताऊँगा। तुम लोग बस अभी के टाइम पे चैनल पर एक्टिव रहना एंड उसके बाद पीडीएफ लिस्ट वगैरह निकाल के आएगा जो मैं तुम लोगों को अपने चैनल पर प्रोवाइड कराऊंगा। एंड आज की इस वीडियो में भी ज़्यादा से ज़्यादा अपना यूआईडी वगैरह कमेंट कर देने की कोशिश करो। तो और एक चीज़ मैं तुम लोगों को बता दूँ, वीडियो को थोड़ा सा भी शेयर क्या करो भाई लोग, तुम लोग शेयर नहीं करते हो, बहुत मेहनत करता हूँ तुम लोगों के लिए, इधर उधर से न्यूज़ वगैरह कवर करता हूँ। सो तुम लोग ये चीज़ क्या करो, वीडियो को शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करके एंड इस वीडियो को भी ज़रूर करना लाइक, तभी अपना यूआईडी कमेंट करना, मुझे भी थोड़ा मोटिवेट मिलेगा भाई, नहीं तो मैं भी डिमोटिवेट कभी कभार हो जाता हूँ। एंड जो Good News है, Good News ये होने जा रहा है इस बार का हमारा गेम के अंदर जो Ob41 update आ रहा है, अपडेट के अंदर बहुत सारे लोगों का id unban होगा, होने का चांस भी बहुत ज़्यादा है। बिकॉज अभी के टाइम पे जो नॉर्मल फ्री फायर है ये भी आने का चांस बहुत ज़्यादा है। सो इसकी वजह से वर्कर वगैरह फिर से इंडिया के अंदर आ जाएंगे एंड तुम सभी लोगों का आईडी अभी के टाइम पे जिन जिन का id unban नहीं हो पा रहा है उनका भी id unban हो जाएगा। सो आज की इस वीडियो में आई होप कि सब कुछ तुम लोगों को समझा के मैंने बता दिया। वीडियो अगर अच्छी लगी तो ज़रूर लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करके रखना ताकि नेक्स्ट वीडियो में मैं तुम लोगों को सिखा पाऊँ किस तरीके से हेल्प सेंटर में जाकर रिक्वेस्ट सबमिट किया जाता है। एंड मैं गारंटी के साथ बोल रहा हूँ, अगर Ob41 update तक मैं जो जो चीज़ बोलता हूँ वो करोगे तुम्हारा भी id unban होगा Ob41 update के अंदर। सो आज की इस वीडियो को यहाँ पर करते हैं एंड एल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।